नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CNBC Awaaz पर। कल 26,000 तक पहुंचे जरूर, लेकिन फिर ऊपरी लेवल से मुनाफा वसूली हल्की सी देखने को मिली और आज भी अगर आप निफ्टी पर नजर डालेंगे तो हल्का सा नुकसान देखा जा रहा है, करीब 25 अंकों का नुकसान यहाँ पर। निफ्टी बैंक की स्थिति थोड़ी सी बेहतर जरूर है निफ्टी के मुकाबले, बावन अंकों का इजाफा, लेकिन अगर आज कुछ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो वो है mid cap index. Mid cap index आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, लगभग 400 पॉइंट के नुकसान पर ट्रेड बनता दिखाई दिया है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो इसीलिए आपको हल्की सी नेगेटिव होती दिखाई दे रही है, आ, क्योंकि ब्रॉडर मार्केट में कुछ कुछ करेक्शन देखने को मिला है या फिर मुनाफा वसूली देखने को मिली है। कंट्रीब्यूटर्स क्या है इस मार्केट के? बैंक्स का साथ है और खास तौर से एचडीएफसी बैंक की तरफ से भूमिका बढ़ती हुई दिखाई दी है, ये टॉप कंट्रीब्यूटर्स में शामिल है। इसके साथ ही आप आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस देखेंगे तो वहां पर भी खरीदारी के ही सौदे बने हैं। पावर ग्रिड का भी साथ तेजी की तरफ। रिलायंस, टेक महिंद्रा, एचयूएल और टाटा मोटर्स, ये कुछ काउंटर्स हैं जहां पर आज मामूली सी मुनाफा वसूली पर ट्रेड बनता दिखाई दिया है। ऐसे में हमारे तीन जानकार जो पिछले तीन हफ्तों के विजेता हैं, उनके रिटर्न्स अब तक और कल दोपहर तक कैसे बने ये आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। सभी पॉजिटिव टेरिटरी में हैं। हरीश और आशीष के बीच कांटे की टक्कर है, लगभग 4.2% के रिटर्न्स के साथ हरीश आगे हैं और इनके एकदम ठीक पीछे है आशीष 4% के रिटर्न्स पर। वहीं ओम ने 2.2% तक के रिटर्न्स एंजॉय किए हैं। ये रहा कल तक का हाल और यहाँ पर आज के लिए क्या रणनीति होगी, किन ट्रेड्स पर फोकस आएगा, इस पर बात करेंगे जरूर। एक बहुत ही छोटा और क्विक कॉल मैं इनफैक्ट मार्केट पर लेना चाहूंगी। क्या कुछ और कंसोलिडेट कर सकता है आशीष ये बाजार, निफ्टी या फिर निफ्टी बैंक?
देखिए अक्षता जी, जो ओवरऑल बाजार का रुझान है वो फिलहाल पॉजिटिव है, <clears throat> लेकिन हम देख सकते हैं छब्बीस हजार के आंकड़े से यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग देखी गई। छब्बीस हजार दो का एक गेन लेवल था जहां पे हमारा टारगेट था वो अचीव हुआ और यहाँ पर एक गुंजाइश है पच्चीस हजार आठ सौ पचास का जो एक माइनर सपोर्ट है और छब्बीस हजार इस रेंज में रह सकता है, लेकिन फिलहाल बाय ऑन डिप्स का ही माहौल बना रहेगा। आ, पिछले दस दिनों में आप देखेंगे तो मार्केट ने प्रीवियस लो के नीचे क्लोज नहीं किया है, उससे पता चलता है कि ओवरऑल जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव है और यहाँ पर चुनिंदा स्टॉक्स, मिड कैप स्टॉक्स में बाइंग हो सकती है। बैंक निफ्टी में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखी गई थी, लेकिन आज के दिन में बैंक निफ्टी आउट परफॉर्म कर रहा है। मेरे ख्याल से चौपन हजार दो सौ fifty four two hundred bank Nifty छू सकता है और निफ्टी अगर ऊपर में पच्चीस हजार नौ सौ अस्सी फिर से निकालता है तो गुंजाइश है छब्बीस हजार एक सौ तक जा सकते, तो ओवरऑल ट्रेंड बाय पर ही रहेगा।
रहेगा, भले ही आज इंडेक्स थोड़ा सा शांत बैठा है। चलिए, तो बाय कहां पर करना है उस पर आते हैं। ओम का Portfolio पहले आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। आज सुबह में इन्होंने अपोलो हॉस्पिटल के ट्रेड से एग्जिट किया 7087 के लेवल्स पर। कल सीक्वेंस साइंटिफिक से एग्जिट किया था। तो दो ट्रेड ये कैरी कर रहे हैं, एक अदानी एनर्जी और दूसरा टाटा एलेक्सी। ओम, एक ट्रेड आप वैसे जोड़ सकते हैं, क्या रहेगा वो?
गुड मॉर्निंग जी। जी मेरा पहला यहाँ पे ट्रेड रहेगा ग्रेविटाइज इंडिया।
ये स्टॉक काफी अच्छा मोमेंटम है, प्रीवियस वीक से ही चल रहा था और इसका मोमेंटम हमें लग रहा है यहाँ पे ये कंटिन्यू रह सकता है। तो 2550 का यहाँ पे अभी करंट भाव है ग्रेविटास इंडिया। इसका स्टॉप लॉस रख सकते हैं 2480 और टारगेट रहेगा 270, 27।
तो बात हो रही है ग्रेविटा पर 2555 के टारगेट के लिए एक मौका, यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी आपने पिक की है। आ, ये स्टॉक करीब दो ढाई परसेंट तक के गेंस दिखा रहा है। आ, ये है फिलहाल आपके लिए वो पहली पिक आती हुई। ओम, आई थिंक आपका ऑडियो ना बीच में कट गया है, आपकी जो फ्रेम है वो थोड़ी सी फ्रीज हो गई है। दोबारा टारगेट स्टॉप लॉस आप दोहराएंगे?
जी, स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पे 2480 और टारगेट रहेगा यहाँ पे 2700।
सत्ताईस सौ के लिए ग्रेविटा इंडिया में एक मौका यहाँ पर तेजी का आपके लिए बन रहा है। ये है ओम की तरफ से राय। चलिए अब आते हैं हरीश के Portfolio पर। हरीश के Portfolio में आ, तीन ट्रेड्स है जहां पर आज इन्होंने अपनी पोजीशन बुक की है। एक तो एस्ट्रल 2014 का आ, लेवल था जहां पर इन्होंने आज प्रॉफिट बांधा। हिंदुस्तान कॉपर में तीन सौ इकतालीस रुपये बीस पैसे पर प्रॉफिट बांधा और एआई इंजीनियरिंग में भी प्रॉफिट बांधा है चवालीस सौ चार के लेवल्स पर। सीजी पावर जो आप देख रहे हो वो कल इन्होंने बुक कर लिया था। हरीश, आज का नया ट्रेड?
हर्षा जी, मेरा फ्रेश ट्रेड रहेगा सीईएससी में। सीईएससी में एक राइजिंग चैनल पैटर्न में चल रहा है और स्टॉक और कुछ दिनों के कंसोलिडेशन के बाद कल ब्रेकआउट दिया था, मुझे लग रहा है कि आज कंटिन्यूएशन में दिखा रहा है। तो करंट लेवल से बाय करना चाहिए, टू जीरो फाइव फिफ्टी के अराउंड चल रहा है प्राइस और टारगेट रहेगा टू ट्वेंटी सिक्स और स्टॉप लॉस रहेगा वन नाइन्टी फाइव का।
95 के लिए यहाँ पर स्टॉप लॉस रखिए। सीएससी जो करीब करीब 226 के लेवल्स पर आ रहा है। वैसे भी हमने देखा है पावर कंपनियों में जोरदार तेजी बनती दिखाई दे रही है और ये कैलकाटा इलेक्ट्रिक संजीव गोयनका की कंपनी है जिसने हमने देखा है रिसेंट पास्ट में डिसेंट रिटर्न्स भी कमा कर दिए हैं। उसी पर फोकस्ड है हरीश। 226 का मौका है, तेजी करने की सलाह यहाँ पर आ रही है। चलिए अब आशीष का Portfolio देख लेते हैं। आशीष ने एक तो एनएमडीसी स्टील में कल प्रॉफिट बांधा था 5330 के आसपास। वरॉक इंजीनियरिंग से आज एग्जिट कर लिया नियरली 590 के लेवल्स पर, तो ये एकदम फ्रेश स्टार्ट करेंगे। आ, पहला ट्रेड क्या रहेगा आशीष आज के लिए?
देखिए, पहला ट्रेड जो रहेगा वो है ग्लैंड फार्मा में। यहाँ पर एक स्टॉक ने एक फील्ड ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद वापस से रिवर्स हुआ है ऊपर की ओर और अपने 20 डीएमए के वापस ऊपर आ चुका है। ओवरऑल रुझान पॉजिटिव लग रहा है, वॉल्यूम्स पिकअप अच्छे हो रहे हैं आज सुबह से, तो ओवरऑल पॉजिटिव मोमेंटम बन सकता है ग्लैंड फार्मा में। बाय की राय होगी, स्टॉप लॉस लगाना होगा 1825 का और टारगेट आएगा 2070 का।
2070 के लिए आ, ये ग्लैंड फार्मा की बात हो रही है, नॉट ग्लेनमार्क फार्मा, करेक्ट?
आशीष?
बिल्कुल, ग्लैंड फार्मा की बात हो रही है, ग्लैंड फार्मा।
हाँ, ग्लैंड फार्मा जो 1880 के आसपास ट्रेड कर रहा है, गलती से हम वो ग्लेनमार्क फार्मा दिखा रहे थे, लेकिन ग्लैंड फार्मा जो कैश मार्केट वाली कंपनी है आ, उसमें तेजी की राय।
बिल्कुल।
2070 का टारगेट, 1825 आपके लिए स्टॉप लॉस। इस स्टॉक में आज करीब करीब डेढ़ परसेंट तक के मूव्स देखने को मिले हैं। ये आपके सामने सत्ताईस रुपए की बढ़त दिखा रहा है। आज वैसे फार्मा कंपनियों में थोड़ा थोड़ा करके एक्शन लौटता दिखाई दिया जरूर है। एक एक ट्रेड हो चुका है हमारे जानकारों से। एक काम करते हैं, इस मोड पर ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ और चीजें इस मार्केट से ही जुड़ी हुई। आ, पाइप कंपनियां, हरीश के रेडार पर एक ट्रेड था एस्ट्रल जो कल इन्होंने जोड़ा। आज स्टॉक में कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आई हैं तो उसको भी रिविजिट करेंगे फंडामेंटली और टेक्निकली ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1 CNBC Awaaz पर। कल एक स्टॉक का जिक्र हुआ था इसी शॉप में, वो था एस्ट्रल, और एस्ट्रल पर एक बाय कॉल हरीश का था। हरीश, इस स्टॉक को हम रिविजिट करेंगे। आज आपने ऑफकोर्स यहाँ पर प्रॉफिट बांध लिया है, लेकिन इस सेक्टर पर एक रिपोर्ट भी आई है, सीएलएसए की रिपोर्ट है मटेरियल्स पर, और यतिन हमारे साथ है बताने के लिए कि एग्जैक्टली सीएलएसए क्या कह रहा है। बताइए यतिन।
हर्षदा, देखिए जो मटेरियल्स पे सीएलएसए की रिपोर्ट आई है, मटेरियल्स जो सेक्टर है वो जनरली जो बिल्डिंग, सीमेंट और उसको रिलेटेड जो सेक्टर है उसके बारे में वो बात कर रहे हैं, जहां इन्होंने आज एस्ट्रल पॉली को अपग्रेड किया है। इन्होंने अब टारगेट बढ़ा के 2025 कर लिया। होल्ड रेटिंग है हालांकि इस पर्टिकुलर स्टॉक पे सीएलएसए की। इसके अलावा अगर हम देखें जो बेटर वॉल्यूम्स ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी होंगी हाउसिंग सेक्टर की वजह से पाइप सेक्टर को और दूसरे एंसिलरी प्रोडक्ट्स को, उसके वजह से पूरे सेक्टर पे वो थोड़े बहुत पॉजिटिव होते हुए नजर पड़े हैं। इनफैक्ट इन्होंने सुप्रीम इंडस्ट्रीज पे भी अपना टारगेट बढ़ा के 4750 कर दिया है। यहाँ अंडर परफॉर्मर रेटिंग है क्योंकि दोनों ही स्टॉक्स वैल्यूएशन के लिहाज से महंगे हैं और रनअप भी अच्छा हो चुका है, तो सीएलएसए को लगता है कि यहाँ शायद इतनी अपसाइड ना बने। हालांकि जो पाइप्स की स्टेबल प्राइसिंग है और स्ट्रॉन्ग डिमांड है उसके मद्देनजर रखते हुए ये अपग्रेड उन्होंने किया है। इसके अलावा अगर हम बात करें सीमेंट सेक्टर की, तो इनको लगता है कि सीमेंट सेक्टर में वीक प्राइसिंग के कारण यहाँ से कोई अपसाइड बनती नहीं है। हालांकि अगर हम पिछले थोड़े बहुत क्वार्टर्स में देखें तो मटेरियल कॉस्ट जो है, जो कोकिंग कोल है और जो एनर्जी कॉस्ट है वो घटता हुआ नजर पड़ा है सीमेंट कंपनीज का, जिसके कारण शायद इनको एक मार्जिन में लीवे मिले। हालांकि अगर हम बात करें सीमेंट सेक्टर की तो उनको लिमिटेड अपसाइड लगती है। हालांकि एक अल्ट्राटेक पे उनका होल्ड रेटिंग है और प्रेफरेंस वाइज अल्ट्राटेक सीमेंट पे उनको लगता है कि घटने पे स्टॉक में वैल्यूएशन अट्रैक्टिव बन सकते हैं।
ओके, तो वो दो पाइप कंपनियां एस्ट्रल और सुप्रीम इंडस्ट्रीज पर बुलिश हैं, लेकिन सीमेंट को लेकर असमंजस बना हुआ है। सीमेंट पर आप ग्राउंड में जब चेक करते हैं स्थिति क्या बन रही है, कुछ आसार है सीमेंट प्राइसेस में कुछ पिकअप के इस समय यतिन?
देखिए हर्षदा, मानसून क्वार्टर था और बारिश पूरे देश में बहुत ज़बरदस्त हुई है, जिसके कारण कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी स्लो हो गई है। हालाँकि सितंबर के दूसरे हफ्ते से जब फेस्टिव सीजन शुरू होता है और आगे आने वाले जो फेस्टिव सीजन है जैसे नवरात्रि है, दशहरा है, दिवाली है, तो एक्सपेक्टेशन ये है कि आगे जाके प्राइसिंग थोड़ी बहुत फर्म हो जाए। लेकिन पिछले दिनों जो ब्रोकरेजेस नोट लेके आए हैं उनमें ये लिखा है कि ऑल इंडिया बेसिस पे छः से सात रुपये सीमेंट के दामों में सिक्वेंशियल इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर पड़ा है, मंथ ऑन मंथ इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर पड़ा है। हालाँकि कोई बड़ी प्राइस हाइक सीमेंट कंपनी अभी तक ले नहीं पाई है।
अभी तक कोई बड़े प्राइस हाइक्स नहीं आए, बहुत हल्का सा एक्शन है, इसीलिए सीएलएसए कह रहा है कि सीमेंट इज ओके, लेकिन पाइप कंपनियों में अपॉर्चुनिटी जरूर है। शुक्रिया यतिन इस अपडेट के लिए। हरीश, आप ही का ट्रेड एस्ट्रल आज ऊपरी लेवल से कुछ हल्की मुनाफा वसूली जरूर हुई है, लेकिन आपने जो प्रॉफिट बांधा, क्या आप एंटिसिपेट कर रहे थे कि आज कुछ ठंडा पड़ सकता है शेयर, इसीलिए प्रॉफिट बुक हुआ, या फिर आपको वो रिटर्न के लिए अच्छा प्रॉफिट मिल रहा था तो आपने बुक किया? मेरा सवाल बेसिकली दर्शकों के पर्सपेक्टिव से है, अगर उन्होंने आपके कहने पर एक कल स्टॉक लिया है, क्या होल्ड करना है या एग्जिट करने का टाइम?
हर्षा जी, अभी तक मुझे लग रहा है कि स्टॉक में अभी मोमेंटम बाकी है, क्योंकि जिस तरीके से एक बाउंस बैक देखने मिला है स्टॉक प्राइस एक ऑलमोस्ट दो तीन महीने का अंडर परफॉर्म के साथ, मुझे लग रहा है कि और एक पोटेंशियल है ऊपर 2100 तक जाने का। और कोई कोई भी अगर इन्वेस्टर अगर होल्ड कर रहा है तो मुझे लग रहा है कि 1980 के स्टॉक के साथ होल्ड करे अभी भी, ऊपर 2100 के आसपास तक ऊपर जाने के चांसेस हो सकते हैं आगे जाके।
ओके, तो अगर आपके पास है बने रह सकते हैं क्योंकि आगे और मूव आता हुआ दिखाई दे सकता है। चलिए काम करते हैं, लेंगे एक ब्रेक। ब्रेक के बाद एक एक ट्रेड आशीष और हरीश वैसे ले सकते हैं, जानेंगे उनसे क्या कुछ उन्होंने आइडेंटिफाई किया है या नहीं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1 मार्केट में आज मिड कैप इंडेक्स भले ही नीचे आ गया हो, लेकिन आप गौर करिएगा कि कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो आउट परफॉर्म कर रहे हैं। उसमें पिरामल फार्मा आपकी स्क्रीन पर लेकर आएँगे। खुलने के साथ ही स्टॉक में तेजी बनती दिखाई दी, लगभग अब पाँच परसेंट का इजाफा दिखा रहा है काउंटर। कल दरअसल कंपनी ने एनालिस्ट के साथ मीट की और उसमें कुछ इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन पेश हुआ। उस इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन के बेसिस पर कुछ ब्रोकरेजेस आई हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं, जेफरीज ने दरअसल इस पर एक कॉल दिया है। जेफरीज कह रहा है कि यहाँ पर एक अच्छा मौका है खरीदारी करने का। एफ आई थर्टी तक दो बिलियन डॉलर तक का ये रेवेन्यू कंपनी टारगेट कर रही है और मार्जिन्स लगभग 25% पर। इबिटा के लिहाज से कंपनी ने स्पेसिफिकली कहा है कि लगभग तीन गुना इबिटा बढ़ता हुआ दिखाई देगा एफ आई थर्टी तक। रेवेन्यू गाइडेंस हासिल करने लायक बनती हुई कंपनी दिखाई दे रही है। अपने रेवेन्यूज को डबल करेंगे ये और इसीलिए वो टू बिलियन डॉलर का रेवेन्यू का टारगेट हम जो पहले मेंशन कर भी रहे थे। बेसिकली कंपनी कह रही है कि सीडीएमओ बिजनेस यानी कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का जो बिजनेस है उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स इनके हाथ लगते हुए दिखाई दे रहे हैं और वो ड्राइवर रहेगा दरअसल कंपनी के कारोबार के लिए। कैपेक्स के बावजूद कर्ज का स्तर घटने के भी अनुमान यहाँ पर कंपनी ने जताए हैं। उसी के मद्देनजर ये 260 का टारगेट जेफरीज का आया है। कुछ और की चीजें, ये कर्ज की जो बात कर रहे हैं, वन टाइम है नेट डेट टू एबिटा का टारगेट कंपनी का, ये अपना लेवरेज एक गुना रिड्यूस करने की तैयारी कंपनी करती हुई दिखाई दे रही है। ये ब्रोकरेज रिपोर्ट ने भी हाईलाइट किया है उनकी कल की प्रेजेंटेशन से। उस लिहाज से मुनाफे में एक अच्छी खासी ग्रोथ की उम्मीद जताई जा रही है। एफ आई ट्वेंटी फोर तक एबिटा करीब साढ़े तीन गुना पर नेट डेट आता हुआ दिखाई देगा। एबिटा टू डेट का ये रेशियो आपकी स्क्रीन पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ग्रोथ के पैरामीटर पर मैं अब रेफर कर रही हूँ कंपनी के प्रेजेंटेशन को। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ इन प्रॉफिटेबिलिटी वो कह रहे हैं और पैट मार्जिन्स अर्ली टीन्स में आएंगे, जहां पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं एबिटा मार्जिन्स 2030 तक 25% तक पहुंचने के। इसीलिए इस स्टॉक में तेजी है। ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स एबिटा मार्जिन का अनुमान 4 से 10% तक बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और कंपनी कह भी रही है कि एफ आई थर्टी तक दरअसल इनके जो मुनाफे के मार्जिन है वो लगभग अर्ली टीन्स में रहेंगे। ये स्टॉक आज 6% भागा है, उसके बाद एक कूल ऑफ देखने को मिला है। आशीष, बताइए, पिरामल फार्मा सुबह की तेजी के बाद अब कुछ फॉलो थ्रू का मौका है या बस निकल गई?
नहीं, देखिए यहाँ पर पिरामल फार्मा पे अगर आप देखें तो एक पोल एंड फ्लैग का एक पैटर्न बना था जहां पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग रैली आई थी करीबन 189 से लेके जो हाई हुआ था 243 पे के आसपास। उसके बाद एक कंसोलिडेशन थोड़ा सा नीचे रिट्रेसमेंट आया था और आज ब्रेकआउट आता हुआ नजर आया। टॉप पे से प्रॉफिट बुकिंग आई है मेरे ख्याल से, लेकिन यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है जब तक ये गैप जो लेवल है वो अनफिल्ड रहता है। तो 221 के स्टॉप के साथ में मैं तो लॉन्ग की राय दूंगा। यहाँ पर ऊपर में करीबन स्टॉक वापस से 243 के लेवल्स तक जा सकता है जो कि प्रीवियस पीक है। तो ओवरऑल रुझान बाय पर ही रखना चाहिए पिरामल फार्मा में।
बाय की तरफ ही बैठे रहेंगे ये इस समय, आ, लेकिन ये इनके Portfolio का हिस्सा नहीं है, ये हम वैसे डिस्कस कर रहे थे। आपके Portfolio में ग्लैंड फार्मा है, कुछ और ट्रेड जोड़ने का इरादा है इस समय?
नहीं, थोड़ा सा वेट करेंगे। बाजार यहाँ से कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आ रहा है, गुंजाइश है थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सके तो लोअर लेवल्स पे अच्छे स्टॉक्स मिलने की गुंजाइश है, तो वेट करके फिर ऐड करेंगे।
हरीश?
सेकेंड हाफ में देना चाहता हूँ, थोड़ा वेट करके स्टॉक।
ओके, थोड़ा सा समय लिया जाए और फिर ट्रेड आएगा। ओम का Portfolio तो वैसे भी भरा हुआ है। चलिए ट्रेड्स ले लेते हैं एक बार फिर आपके सामने। एक एक ट्रेड आशीष और हरीश ने दिया है, ओम ने भी एक ट्रेड दिया लेकिन दूसरे दो ट्रेड्स को होल्ड करे। तो आशीष का ट्रेड ग्लैंड फार्मा था, 2070 का टारगेट, 1825 का यहाँ पर इन्होंने स्टॉप लॉस रखा है। ये काउंटर इनके लिए इनफैक्ट ड्रैग कर रहा है, करीब आधे परसेंट तक का प्रेशर आ चुका है इसकी तरफ से। हरीश ने भी एक जगह खाली रखी है, एक सीईएससी का ट्रेड दिया और सीएससी के कॉन्टेक्स्ट में आप देखिएगा जो टारगेट है वो 226 का है, स्टॉप लॉस 150।
के आसपास आ रहा है और दूसरी तरफ रिटर्न्स के लिहाज से ये भी थोड़ा सा ठंडा पड़ रहा है। अब ओम के Portfolio पर नजर डालेंगे। ग्रेविटा इंडिया नया ट्रेड है, 2700 टारगेट और 2480 स्टॉप लॉस है। टाटा एलेक्सी को किया है कैरी 8400 के टारगेट के और 1140 के लिए अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस को ये होल्ड कर रहे हैं। अब रिटर्न्स की स्थिति क्या बन रही है ये अब आपके सामने। अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस नियरली 2% जोड़ रहा है, टाटा एलेक्सी नियरली 1% निकाल रहा है और ग्रेविटा इंडिया का करीब आधे परसेंट से ज्यादा का योगदान है। अब ओवरऑल स्थिति क्या बन रही है और कौन कहां पहुंच रहा है तो ये देखिए। अब हरीश आगे हैं 3.74% के रिटर्न्स के साथ, आशीष के रिटर्न्स हो गए हैं 3.28% के और ओम लगभग 1% के रिटर्न्स पर हैं। ये आपके लिए ताज़ा हाल Khiladi No. 1 का। कोई भी बदलाव होगा तो इसका एक अपडेट हम 1 बजे मिड कैप मंत्र में लेकर आएंगे ज़रूर, और हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी वो चेंज शेयर होता है, उसको भी आप ट्रैक ज़रूर करें। लेंगे आप सभी से इजाज़त। Good luck to all three of you आज के लिए। ब्रेक और ब्रेक के बाद कमोडिटी मार्केट में जोरदार एक्शन है, सोना चमक रहा है और दूसरी तरफ एमसीएक्स ने भी अपनी ट्रांजैक्शन फीस बदली है, उस सब पर होगी बातचीत आगे।